एक बार पहले घनश्याम जी स्टैंड क्लियर कर दीजिए कि न्योता गया है कि नहीं गया है, क्योंकि कांग्रेस कह रही गया है, अखिलेश जी मीडिया पर गुस्सा हो रहे थे कि अगर है तो अपनी जेब से दिखा दो। और दूसरा सवाल ये, ये वैचारिक समर्थन क्या होता है सर? ये तो वही हो गया जो मैंने शुरू में कहा, गुड़ खाया गुलगुले से परहेज कर दिया।
नमस्कार आपको, दर्शकों को और को पैनलिस्ट को। तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। पहली बात कि भारत जोड़ो जो मुहिम है, एक तरीके से तो 2014 में ही शुरू हो गई थी, जब भारत भारतीय जनता पार्टी ने भारत तोड़ो की मुहिम देश भर में हिंदू मुसलमान बहस प्रतिदिन शाम को करवा करके, प्रवक्ताओं को भेज करके, साध्वी प्रज्ञा जैसे लोगों को चाकूबाजी, छुरीबाजी और प्रधानमंत्री जी का कहना है कि कपड़ों से किसी को पहचान सकते हैं। तो भारत तोड़ो की मुहिम भारतीय जनता पार्टी की शानदार है, सफल है, समाज में हर जगह नफरत बोने में ये लोग कामयाब रहे हैं। और ऐसे में हर कोई जो चाहता है कि देश में समरसता हो, विकास हो, वो चाहता है कि हमारा देश, हमारी सांस्कृतिक धरोहर एकजुट रहे और इसीलिए भारत तोड़ो की, की, की मुहिम के खिलाफ भारत जोड़ो घर घर का अभियान है। ऐसे में भारत जोड़ो यात्रा जो कांग्रेस पार्टी की अपनी यात्रा है, हम इसे किसी अलायंस बिल्डिंग के राजनीतिक मंच के रूप में नहीं देखते हैं। कांग्रेस पार्टी जब न्योता देगी, न्योता पहुंचेगा, उसके बारे में आधिकारिक रूप से सूचना मिल जाएगी। वो सूचना आपको मुझसे पहले मिलेगी क्योंकि उस वो कांग्रेस पार्टी की तरफ से मिलेगी या हमारी तरफ से आधिकारिक रूप से मिलेगी। लेकिन इसको इस तरीके से देखना कि क्या ये चुनावी अभियान है, चुनाव तो अभी समाप्त हुए कुछ समय पहले, जहां पर बतौर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जी को खूब वोट मिले गुजरात में, लेकिन बतौर प्रधानमंत्री बाकी सभी राज्यों में वो हार गए, हिमाचल में हार गए, दिल्ली में हार गए। तो 2024 में अगर जिसको भी लगता है कि 2024 का क्या माजरा है, उसकी दो तस्वीरें हैं। 2023 में अनेक चुनाव हैं जो कांग्रेस बनाम भारतीय जनता पार्टी के चुनाव हैं। भारतीय जनता पार्टी को अगर अपनी ताकत दिखानी है 2024 के लिए तो उस चुनाव में दिखाए। और दूसरी बात यह, बतौर प्रधानमंत्री अगर देश बेरोजगारी को, महंगाई को मुद्दा मानेगा जो भारतीय जनता पार्टी के लिए अदृश्य है, अगर देश आपसी नफरत को मुद्दा मानेगा तो भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो जाएगा। और हम वो सब लोग हैं जो कि बेरोजगारी को मुद्दा मानते हैं, महंगाई को मुद्दा मानते हैं और इस बात को गलत मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी,
ठीक है, अब घनश्याम जी आपने सारी बातें मुझे बता दी, मैंने आपको एक मिनट सुना लेकिन सवाल का जवाब मुझे नहीं मिला। आपकी बात से मोटा मोटा मैंने यह समझा कि न्योता अब तक नहीं पहुंचा है, जो कहा जा रहा है अगर आएगा तो मीडिया में पता लग जाएगा। लेकिन सर एक सवाल फिर मन में आता है कि अगर राहुल जी कहते हैं कि मैं नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने आया हूं और आप लोग खुद कह रहे हैं कि बीजेपी ने इतना ज्यादा देश की दुर्दशा कर दी है, तो आपको लगता नहीं कि अगर आप लोग साथ आते तो एक बड़ा मैसेज चला आता, आप लोग की दूरी से सवाल जवाब होंगे और इन सवालों के बीच में बीजेपी को मौका मिल जाएगा, तो ये मौका तो आप लोग ही दे रहे हैं।
जैसा मैंने कहा कि भारत को एकजुट रहना है, आप अपने दर्शकों से पोल करा लीजिए, कितने लोग चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी अपने नफरत के मिशन में सफल हो और कितने लोग चाहते हैं कि, कि ये देश में समरसता रहे, विकास की बात हो लेकिन समरसता के साथ हो।
तो राहुल जी की अगुवाई में अगर ऐसा करने का मौका मिलेगा तो आप लोग साथ देंगे सर?
एक सेकंड, मुझे मत टोकिए, सवाल पूछा है, जवाब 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 ले लीजिए, एक से ऐसे टोकिए मत। तो तो राजनीतिक दल के, के से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है देश का नागरिक और देश का संविधान। देश का संविधान समरसता पे आधारित है और देश का नागरिक समरसता चाहता है, वो वो नहीं चाहता कि उनके बच्चे भारतीय जनता पार्टी के नफरत की मुहिम की भेंट चढ़ जाएं।
तो इसीलिए मुझे लगता है कि ये न्योता व्योता तो एक एक चर्चा है।
घनश्याम जी, आप देखिए, मैं आपको टोकना नहीं चाह रहा हूं सर, मैं आपसे सवाल कुछ और पूछ रहा हूं, आप जवाब कुछ और दे रहे हैं सर, इसलिए मुझे वापस ट्रैक पे लाना पड़ रहा है। मैं कह रहा हूं जो बातें आप कह रहे हैं, जो दर्शक या जो एक वर्ग ये बात मानता होगा, क्या उसके लिए बेहतर नहीं होता? आप भी चले आते। देखिए वहां सुप्रिया सुले जी गई, अब कोई और नेता गए, आदित्य ठाकरे गए थे, आप लोग भी जाते, अखिलेश जी हाथ पकड़ के एक फोटो जाती, बढ़िया मैसेज चलाता जनता के बीच में। तो वो नहीं जा रहा है तो उसके लिए सवाल उठ रहे हैं सर कि क्या आप लोग को डर लग रहा है कि राहुल जी की शख्सियत बड़ी हो रही है भारत जोड़ो यात्रा से, इसका पॉलिटिकल नुकसान आप लोग को हो सकता है और अपने व्यक्तिगत हित के लिए आप लोग बड़ी लड़ाई से कतरा रहे हैं, यह आरोप लग रहे हैं।
जैसा मैंने कहा कि जैसा देखिए हर राजनीतिक दल अपने अभियान चलाता है। उत्तर प्रदेश में और देश में सबसे बड़ी लड़ाई है कि भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से आरक्षण को समाप्त करना चाहती है, उसके लिए हम संविधान यात्रा निकाल रहे हैं और हम किसी भी लड़ाई से नहीं, नहीं पीछे हटे हैं।
ठीक है,
उत्तर प्रदेश के चुनाव में समाजवादी पार्टी को अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में तीन करोड़ वोट मिले थे।
ठीक है,
हम भारतीय जनता पार्टी की तरह 18 मुख्यमंत्रियों का, का, का बक्सा और, और 20 मंत्रियों का बक्सा लेकर के चुनाव में नहीं जाते हैं। हम एक नेता के, के, के नेतृत्व में चुनाव में गए थे और तीन करोड़ उत्तर प्रदेश की जनता ने हमारी पार्टी को का समर्थन दिया।
ठीक है, यानी आपकी अपनी जो रैली होगी उसमें आप कह रहे हैं कि हम जनता के बीच में जाएंगे, अपनी बात रखेंगे, ये कांग्रेस पार्टी की अपनी रैली, ठीक है।
अब जो आरक्षण के खिलाफ।